Welcome back to my YouTube channel. दोस्तों, आज मैं आपको फेरा और फेमा में क्या अंतर होता है वो बताने जा रहा हूँ। सन 1973 ईस्वी में विदेशी विनिमय नियमन अधिनियम फेरा यानी foreign exchange regulation act FERA पारित किया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य विदेशी मुद्रा का सदुपयोग सुनिश्चित करना था। मतलब जो फॉरेन से मनी आ रही है, जो विदेशी मुद्रा है, उसको कैसे एक तरीके से उसका मैनेजमेंट किया जाए। लेकिन यह कानून देश के विकास में बाधक बन गया। इस कारण दिसंबर 1999 में संसद के दोनों सदनों द्वारा फेमा प्रस्तावित किया गया। फेमा की फुल फॉर्म होती है Foreign exchange management act. राष्ट्रपति के अनुमोदन के बाद 1999 में फेमा प्रभाव में आया। देखिए, फेरा और फेमा में क्या डिफरेंस होता है इन्हें जानते हैं। फेरा, इसे संसद ने 1973 में मंजूरी दी थी। फेमा में क्या है, इसे संसद ने 1999 में मंजूरी दी थी। फेरा यह वर्तमान में लागू नहीं है, फेमा वर्तमान में लागू है। फेरा में सेक्शन की संख्या 81 है, जबकि फेमा में सेक्शंस की संख्या 49 है। फेरा इसे भारत में विदेशी भुगतानों पर नियंत्रण लगाने और विदेशी मुद्रा का सदुपयोग करने के लिए बनाया गया था। फेमा का उद्देश्य विदेशी व्यापार और विदेशी भुगतान को बढ़ावा देना और देश में विदेशी मुद्रा, देश में विदेशी मुद्रा भंडार को और अधिक बढ़ाना है। फेरा इसमें भारत का नागरिक उसी व्यक्ति को माना जाता है जो भारत का नागरिक होता है, जबकि फेमा में क्या होता है, जो भी फॉरेन व्यक्ति है, मतलब बाहर का व्यक्ति भारत में छः महीने से रह रहा हो, छः महीने की नागरिकता प्राप्त हो, उसे भारत का नागरिक मान सकते हैं। यानी भारत का वह नागरिक जो उस व्यक्ति को मान लिया जाता है जो छः महीने से भारत में रह रहा हो। फेरा इसे अपराध को क्रिमिनल अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। फेमा में क्या होता है, इस अपराध को दीवानी अपराध की श्रेणी में रखा जाता है। फेरा में इसे दोषी पाए जाने पर सीधे सजा का प्रावधान होता है, डायरेक्ट उसको पेनाल्टी पनिशमेंट दिया जाएगा। फेमा में दोषी पाए जाने पर सजा तभी होगी जबकि व्यक्ति को नोटिस की तिथि से, मतलब उसको जो नोटिस दिया गया उस डेट से 90 डेज के अंदर अर्थदंड जमा ना करे, मतलब उसके ऊपर कोई भी पेनाल्टी लगाया और वो उसको सबमिट नहीं कर रहा है, देन उसके ऊपर सजा होगी। अच्छा, फेरा में इसमें मुकदमा, इसके तहत मुकदमा दर्ज होते ही आरोपी दोषी मान, माना जाता था और उसे यह साबित करना होता था कि वह दोषी नहीं है। जबकि फेमा में क्या है, इसमें किसी गुनाह के साब-, के संबंध में सबूत देने का बोझ आरोपी पर नहीं बल्कि फेमा लागू करने वाले अधिकारी पर होता है। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।